हेलो गधास, आज का हमारा चैप्टर है Paths to Modernisation. सबसे पहले एज यूजुअल हम बात करेंगे सोर्सेज की। तो एक तो हमारे पास बहुत सारे लिखित एविडेंस हैं, जैसे official history, scholarly writings, popular literature और रिलीजियस पर्चे। तो उस टाइम प्रिंटिंग और पब्लिशिंग बड़ी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज थी, तभी तो हमारे पास इतने सारे लिखित एविडेंस हैं। लिखित एविडेंस के अलावा दूसरे हमारे सोर्सेज वो महान प्राणी हैं जिन्होंने हमारा जीना हराम करके रख रखा है। इन्हें हिस्टोरियंस कहते हैं। पहले महान प्राणी सीमा काइन, इनको अर्ली चाइना का सबसे महान हिस्टोरियन माना जाता है। दूसरे लायंग किचाओ। तीसरे कुमे कुनिटेक। ये जो दोनों हैं ये जापानीज हिस्टोरियंस थे। फिर जोसेफ नीडम, उन्होंने चाइनीज सभ्यता में साइंस की हिस्ट्री पे काम किया था। फिर आते हैं जॉर्ज सैंसम, उन्होंने जापानीज कल्चर पे काम किया था। फिर नाइटो कोनन, ये चाइना पे काम करने वाले एक जापानीज स्कॉलर थे। इनके बारे में बाद में हम विस्तार से बात करेंगे। अब ये तो वो महान प्राणी हैं जो बैठे रहते थे। कुछ घूमने वाले भी हैं, इन्हें कहते हैं ट्रैवलर्स। तो चलो इन्हीं की गाड़ी में बैठ के चलते हैं। ये हम हैं, ये ट्रैवलर्स की कार है और यहाँ सोर्सेस पढ़े जा रहे हैं। पहले Marco Polo. Marco Polo visited China from 1274 to 1290। दूसरे मैथ्यू रिकी, ये एक क्रिश्चियन प्रीस्ट थे जिन्होंने चाइना विजिट किया। तीसरा लुइस फ्रॉइस, ये जापान घूमने गए थे गर्मियों की छुट्टियों में। अब क्या है ना, नाइटो कॉनन का नाम कॉनन नाइटो है, लेकिन जापानीज में सरनेम पहले लगाते हैं। तो अगर नरेंद्र मोदी को तुम नमो बुला रहे हो तो जापानीज वाले शायद मोना बुलाएं।
Mona darling, Mona darling.
Sorry darling, sorry darling, रात घनी ज्यादा होगी सॉरी।
अब नाइटो कॉनन के बारे में विस्तार से बात करते हैं। ये एक लीडिंग जापानीज स्कॉलर थे चाइना के। इन्होंने क्या करा, इन्होंने पश्चिम में जिस तरीके से इतिहास लिखा जाता था वो सब सीख के उसकी मदद से और जो इस काम में उनका एक्सपीरियंस था उसकी मदद से इन्होंने एक लंबी परंपरा बना दी चाइना को स्टडी करने की, चाइना का इतिहास पढ़ने की। इन्होंने क्योटो यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ ओरिएंटल स्टडीज़ भी इस्टेब्लिश करने में हेल्प करी थी। फिर 1914 में शिनारोन में उन्होंने एक ऐसा तर्क दिया कि जो रिपब्लिकन गवर्नमेंट है उन्होंने चाइनीज़ को एक ऐसा तरीका बता दिया है जिससे कि एरिस्टोक्रेटिक कंट्रोल और सेंट्रलाइज्ड पावर को ख़त्म कर सकते हैं। उन्हें चाइनीज़ हिस्ट्री पढ़ के ऐसा समझ आया, उन्हें चाइना में ऐसी क्षमताएँ नज़र आती थीं जो चाइना को मॉडर्न और डेमोक्रेटिक बना सकती थीं। अब चाइना और जापान का थोड़ा इंट्रो ले लेते हैं। चाइना जो है वो एक कॉन्टिनेंटल कंट्री है, बल्कि जापान ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, चार आइलैंड, होन्शू, क्योशु, शिकोकू और होक्काइडो। फिर चाइना में तीन मेजर रिवर सिस्टम हैं। पहला द येलो रिवर, दूसरा यांगसी रिवर और तीसरा पर्ल रिवर। बल्कि जापान में कोई भी रिवर सिस्टम नहीं है। फिर चाइना एक माउंटेनियस रीजन है और जापान 50% एरिया उसका माउंटेन्स में है और एक्टिव अर्थक्वेक जोन है। चाइना में डाइवर्जेंट एथनिक ग्रुप्स हैं और जापान में जापानीज एथनिक ग्रुप हैं, जहाँ पे छोटी सी एनू माइनॉरिटी है और कुछ कोरियंस रहते हैं। मतलब ज़्यादातर लोग जापानीज़ है, लेकिन कुछ एनू और कुछ कोरियंस भी हैं। चाइना में मेजर लैंग्वेज चाइनीज़ और कैंटोनीस है, लेकिन जापान में मेजर लैंग्वेज जापानीज़ लैंग्वेज है। चाइना में wheat, pastries, dumplings, dim sum, rice ये सब खाया जाता है और जापान में राइस, वीट, फिश ये सब खाया जाता है। चाइना में एनिमल रियरिंग बहुत अच्छे से होती है, लेकिन जापान में एनिमल रियरिंग नहीं होती। अब आते हैं पॉलिटिकल सिस्टम पे। जापान पर क्योटो में रहने वाले एक राजा का रूल होता था और ये राजा जापानीज गवर्नमेंट का हेड होता था। ऐसा सिर्फ ट्वेल्थ सेंचुरी तक था। ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद क्या हुआ, इंपीरियल कोर्ट ने अपनी पूरी पावर, यानी कि जो पावर थी वो एम्परर के हाथ से चली गई और शोगन्स के हाथ में आ गई। शोगन्स कौन थे? शोगन्स थे मिलिट्री डिक्टेटर और ये राजा के नाम पर रूल करते थे। 1603 से 1867 तक तोकुगावा फैमिली के लोग शोगुन की पोजीशन पर कायम थे। अब जो कंट्री थी वो 250 डोमेन्स में डिवाइडेड थी और इन डोमेन्स पे राज किसका था?
दैम्यो का।
और इन दैम्यों पर शोगन्स अपनी पावर दिखाते थे, यानी कि शोगन्स नियंत्रण रखते थे। तो शोगन्स दैम्यों को ऐसा ऑर्डर देते थे कि वो बहुत लंबे टाइम पीरियड के लिए अपने कैपिटल एडो में ही रहें, ताकि उनकी तरफ से कोई खतरा ना रहे। और एक थे समुराई, जो कि शोगुन और दैम्यों की सेवा में थे, द वॉरियर क्लास। अब आगे के डेवलपमेंट के लिए सिक्सटीन सेंचुरी के एंड एंड में तीन चेंजेस लाए गए। पहला, किसानों से हथियार ले लिए गए और अब केवल समुराई तलवार रख सकते थे।
इससे शांति और व्यवस्था बनी रहती, ठीक है, और लड़ाइयाँ भी थोड़ी कम हो जाती। दूसरा, दैम्यो को अपने डोमेन के सिर्फ कैपिटल में ही रहना है, ऐसा ऑर्डर दे दिया गया था। और तीसरा, जिससे लैंड का ओनर आइडेंटिफाई किया जा सके, इसीलिए लैंड सर्वेज होने शुरू हो गए थे और एक स्टेबल रेवेन्यू बेस बना दिया। अब दैम्यो की राजधानी बड़ी होने लगी, जैसे कि मिड सेवनटीन्थ सेंचुरी में एडो वर्ल्ड की सबसे पॉपुलेटेड सिटी बन गया और दो और लार्ज सिटीज़ हो गई। वैसे क्या होता है, ज़्यादातर यूरोपियन देशों में केवल एक ही बड़ा शहर होता है, लेकिन जापान के पास दो बड़ी बड़ी सिटीज़ हो गई थी, एक ओसाका और दूसरी क्योटो। इसके अलावा जापान के पास कम से कम छः टाउन्स थे जहाँ पे उसकी पॉपुलेशन अबव फिफ्टी थाउजेंड हो गई थी। तो अब दैम्यो और जापान ग्रो करने शुरू हो गए थे। अब एक पर्सन का मेरिट यानी एक इंसान के गुण ज़्यादा की ज़्यादा वैल्यू थी उसके स्टेटस से, यानी कि जिस पद पर वो आदमी है उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट उसके गुण होते थे। अब एक अलग ही कल्चर हो गया था। जो मर्चेंट्स लोग थे वो भी थिएटर और आर्ट की बड़ी तारीफ़ करने लगे थे और उन्हें बढ़ावा दे रहे थे। अब लोग पढ़ना भी शुरू करने लगे थे, लोगों को पढ़ना भी बड़ा अच्छा लगता था, तो प्रिंटिंग भी शुरू हो गई। प्रिंटिंग शुरू हुई वुडन ब्लॉक से, वुडन ब्लॉक्स के द्वारा प्रिंटिंग की जाती थी। और एडो में तो जितना सस्ता एक नूडल का बोल आ जाता है, उतनी ही प्राइस में एक इंसान एक बुक को रेंट कर सकता था। अब जापान को ना बड़ा अमीर समझा जाता है। क्यों? क्योंकि वो इंडिया से टेक्सटाइल्स इंपोर्ट करवाता था, चाइना से सिल्क इंपोर्ट करता था, तो बहुत सारे लग्जूरियस गुड्स इंपोर्ट करता था। इस वजह से जापान को रिच समझा जाता था। लेकिन इन सब लग्जूरियस गुड्स के इंपोर्ट्स के लिए वो गोल्ड और सिल्वर में पे करता था, जिसकी वजह से उसकी इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा। इस वजह से जो टोकुगावा थे उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस लगा दी कि अब अपने देश से यानी जापान से बहुत ही कम एक्सपोर्ट होंगे ये प्रीशियस मेटल। जैसे वो पे किस में कर रहा था, गोल्ड और सिल्वर में, है ना, तो उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई। और इन इम्पोर्ट्स को कम करने के लिए उन्होंने क्योटो में एक जगह है निशिजिन, वहाँ पे इन्होंने एक सिल्क इंडस्ट्री भी खोल ली। और ये जो सिल्क इंडस्ट्री खोली निशिजिन में, तो यहाँ से जो सिल्क बनता था ये वर्ल्ड का बेस्ट सिल्क माना गया। इससे एक तो मनी का यूज़ बढ़ गया और दूसरा राइस में स्टॉक मार्केट क्रिएट हो गया। अब कुछ सोशल और इंटेलेक्चुअल चेंजेस भी हैं।
जब लोगों ने एंशियंट जापानीज लिटरेचर पढ़ी, यानी प्राचीन जापानीज साहित्य पढ़ा, तो उससे उनके दिमाग में एक सवाल उठा कि जापान पर चाइना का प्रभाव किस हद तक है। और यह तर्क पेश किया गया कि जापानी इतिहास जो है वो चाइना के कांटेक्ट में आने से बहुत पहले से है। और बहुत सी किताबों में, जैसे कि टेल ऑफ गेंजी में भी बताया गया है कि ये जो आइलैंड्स बने हैं, हमने देखा था ना जापान चार आइलैंड वाला है, तो ये जो आइलैंड्स हैं ये गॉड ने बनाए हैं और जो राजा है वो सन गॉडेस का उत्तराधिकारी है, यानी डिसेंडेंट है।